जिसे सर्फ देखने भर से जिसके सिर्फ होने से कहीं पर भी कोई शक्स मुस्कुरा देता है। खिल खिलवाकर हस उठता है, वो शाहिनास को और गिल है, जिसकी होना, जिसका होना भी कहीं भी खुशी को भर देता है, जी हाँ, शाहिनास को भी टिप्रेशन का शिकार रही है, और वो ना एक बार, दो बार नहीं, बरकि तीन-तीन बार टिप्रेशन का शिकार रही है, एक ब अगर वो यहां नहीं है जिहां उन्होंने लोगों से मिलना बंद कर्दिया, खुद को अकेली रखना शुरू कर दिया, खाना पीना तक छोड़ दिया, लेकिन उस वक्त उनके साथ था उनका परिवार, सिधार्थ का परिवार उनकी मा जीटा मा और उन्होंने शहनास कौरगल को इस अंधेरे से बाहर निकाला और अब शहनास कौरगल की जिंदगी में भी रोश्नी आई है और वो हर जगा रोश्टी फैलाती भी है दूसरी बार तब यानि कि इससे पहले तब जब शानास को गिल एक सीरियस रिलेशन्शिप में थी जिहां पंजाब में ही वो प्यार में पढ़ गई थी लेकिन जिससे वो प्यार करती थी उस शक्स ने शायद सेहनास की एहमेत नाजानी और वो नशी की लथ में पढ़ गया और नशे का इतना आदी हो गया कि शानास को भी एकनौर किया शानास ने अपनी तरह से पूरी कोशिश की लेकिन वो शक्स नहीं माना और अंत में शानास को गिल को अकेला शोड़ दिया शानास उस दोर में भी अकेली पड़ गई लेकिन तब भी उनके साथ था उनका चाहते थे वो एक ऑफिसर वाने लालबती की गाड़ी में घूमें लेकिन शैनास के सपनीौर थे उड़ान वो दूसरी भड़ना चाहती थी क्योंकि वो वुड़ना चाहती थी चलना नहीं चाहती थी और परिवार को था कि वो गाड़ी में चले लेकिन शैनाज ने अपने सपनों को एमियत देते हुए अपना घर परिवार छोड़ा और अपने सपनों के पीछे चल पड़ी उस दोर में भी शैनाज गिल को अकेला पर महसूस हुआ परिवार की कमी खली लेकिन फिर भी उसने हार ना मानी लेकिन जब वो डिप्रे मुश्किलों का सामना किया है तभी तो आज वो एक मजबूत महिला है एक मजबूत व्यक्तित्व है ना वो खुद के लिए एक उधारन है बलकि जो दूसरे लोग उन्हें समझते हैं उन्हें जानते हैं उनके लिए भी वो एक बहतवपूर्ण और एक मजबूत उधारन है अपने आपको सबारने का इसे तरह से हर एक अप्रेट को जानने के लिए चैनल के साथ पने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए